हाय एवरीवन, मैं अश्विन, मुझे उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे। Synonyms and antonyms, ये एक 60 सेशंस की सीरीज़ है जिसका ये लेक्चर नंबर 17 है। मैं इसके हर क्लास में 5 synonyms और 5 antonyms के क्वेश्चंस कराता हूँ। ये इसी सीरीज़ का लेक्चर नंबर 17 है। तो सभी लोग आज की क्लास के लिए रेडी हो जाएं। सबसे पहले ज़रूरी है कि आप अपनी पीडीएफ फाइल को ओपन करें। अगर आपके पास अभी भी पीडीएफ फाइल नहीं है तो आप एप्लीकेशन यानी कि Ashwin Classes Lucknow, इसमें जा करके पीडीएफ नोट्स वाले सेक्शन में जा करके synonyms and antonyms इस नाम का जो भी पीडीएफ है उसे डाउनलोड करके उसका प्रिंट करा लें, या फिर टेलीग्राम चैनल को विजिट कर लें, और या तो फिर आप इस नंबर पे मैसेज करें, व्हाट्सएप करें, ताकि आपको इधर से ही जो है पीडीएफ फाइल प्रोवाइड करा दी जाए। आप ये जो लेक्चर अभी अटेंड करने जा रहे हैं ये मेरे बैच synonyms and antonyms का पार्ट है, जिसकी, जिसमें टोटल में 60 लेक्चर्स हैं और जिसकी टोटल फीस जो है वो 499 है। लेकिन अभी इसकी फ़ी को कम कर दिया गया और अब ये फ़ीस है सिर्फ 99। तो मेरा ऐसा मानना है कि अगर आपको लगता है कि कंटेंट यूज़फुल है, जैसा कि मैं समझता हूँ कि बहुत ही यूज़फुल है, अगर आपकी भी यही राय है तो आपको जल्द से जल्द इस बैच का हिस्सा बन जाना चाहिए। पहला सेगमेंट है synonyms का। पहला वर्ड है आपके सामने accrue. Accrue का मतलब होता है इकट्ठा करना, यानी कि गैदर करना, असेंबल करना, कलेक्ट करना। अब ये जो चार ऑप्शंस है इनमें से किसका मतलब होता है इकट्ठा करना? एक्यूमुलेट का। ऑफ कोर्स एक्यूमुलेट करना, जिसको आप एग्रीगेट भी कहते हैं, एग्रीगेट करना, तो इकट्ठा करना, एक्यूमुलेट करना, राइट। अकोमोडेट सुविधाओं के लिए होता है, फैसिलिटी के सेंस में अकोमोडेशन आता है रहने के लिए। कॉन्स्ट्रू का मतलब होता है चीज़ों को समझना, आप कैसे उन्हें इंटरप्रेट करते हैं, आप कैसे उन्हें इन्फर करते हैं, आप कैसे उन्हें लेते हैं चीज़ों को, आप उन्हें उस वे में कॉन्स्ट्रू करते हैं। सफाइस, आप ध्यान से देखिए तो सफाइस जो है वो सफिशिएंट के पास लगेगा, लगेगा। सफिशिएंट का मतलब है पर्याप्त, इट्स एन एडजेक्टिव। सफाइस इसी की वर्ब फॉर्म है। सफाइस का मतलब ही होता है पर्याप्त। सफाइस होने का यही मतलब है कि चीज़ें पर्याप्त मात्रा में है, बस जो है जस्टिफाई करना भी सफाइस का सिनोनिम हो सकता है, राइट। अब बस इतना डिफरेंस है कि सफिशिएंट एक एडजेक्टिव और सफाइस एक वर्ब है। तो accrue का क्या मीनिंग हो जाएगा? एक्यूमुलेट करना, इकट्ठा करना।
अब आपको ये समझना होता है कि ज़रूरी नहीं कि मैंने अक्रू वर्ड पढ़ाया तो पेपर में अक्रू वर्ड पूछ लिया जाए, हो सकता है पेपर में एक्यूमुलेट पूछा जाए, हो सकता है कॉन्स्ट्रू पूछ लिया जाए, सफाइस पूछ लिया जाए। इसीलिए सारे ऑप्शंस को जितना ज़रूरी है उतना एलैबोरेट किया जाता है ताकि आप सब तरफ से तैयारी करके चलें। गैबी, गैबी होने का मतलब होता है बहुत ज़्यादा बातूनी होना। एक्चुअली में गैप का मतलब ही होता है टॉक से। जी, एक फ्रेज भी है gift of the gab, gift of the gab, ये पॉजिटिव फ्रेज है, इसका मतलब होता है बोलने की कला में माहिर होना। तो गैप का मतलब बातचीत से, गैबी होने का मतलब होता है जब कोई व्यक्ति बहुत बातें करता है, यानी कि जो बहुत टॉकेटिव हो। टॉकेटिव बंदे को लोकेशियस भी कहा जाता है, राइट। जो बंदा बहुत बातें करता है उसको हम लोकेशियस भी कहते हैं, टॉकेटिव भी कहते हैं। एक वर्ड इसी में इलोक्वेंट भी है। बस डिफरेंस दोनों में ये है कि लोकेशियस फर्जी बातें भी खूब करता है, इलोक्वेंट पर्सन जो है अच्छी बातें करता है, ढंग की बातें करता है। एजिटेटेड का संबंध गुस्से से है, अगर आप एजिटेटेड हैं यानी कि आप एंग्री हैं, you are in anger. Content और रिजर्व्ड, रिजर्व्ड का मतलब होता है जब आप थोड़ा सा शाई नेचर के हैं, हाँ, लैकॉनिक टाइप से हैं, ज़्यादा दूसरों से घुलते मिलते नहीं हैं, थोड़ा सा बैशफुल है, बैशफुल है, ठीक। कंटेंड करने का मतलब होता है एक तरीके से आ, किसी प्रतियोगिता में पार्टिसिपेट करना। आपने पढ़ा होगा कॉन्टेस्ट होता है, कॉन्टेस्ट इट्स अ नाउन। अब इसी कॉन्टेस्ट में अगर आप पार्टिसिपेट करें तो आप कंटेंड करते हैं, विच इज अ वर्ब। और किस प्रकार से, मतलब आप अगेंस्ट में जा करके बात करते हैं, तो कंटेंट करने का मतलब होता है बेसिकली अपोज करना, ऑब्जेक्ट करना। तो अगर आप कंटेंडेड है तो एक तरीके से आप जो है डिससेटिस्फाइड हैं, आप एक तरीके से क्या हैं, डिससेटिस्फाइड है, असंतुष्ट हैं, नाराज हैं एक प्रकार से, राइट, नाराज हैं। इसी के बहुत करीब में एक वर्ड होता है कंटेंट, जिसका संबंध संतोष से है। अगर आप कंटेंटेड हैं, यहां ध्यान से देखिए कंटेंडेड है और यहां कंटेंटेड है, तो कंटेंटेड होने का मतलब होता है सेटिस्फाइड होना, संतुष्ट होना। ये कंटेंटमेंट से बनता है। कंटेंटमेंट का मतलब ही होता है संतोष। तो if you are contented then you are satisfied, and if you are contended then you are dissatisfied, you are angry, right. तो गैबी का मतलब क्या हुआ, बातूनी। गैबी बहुत पॉपुलर वर्ड है, लोकेशियस उससे भी ज्यादा पॉपुलर वर्ड है।
<clears throat> मेरा एक बैच है ईडियम्स एंड फ्रेजेस का, जिसमें मैं आपको 1400 से भी ज़्यादा important idioms, phrasal verbs and proverbs कराता हूँ। ये 70 प्लस वीडियोस का बैच है, वो भी सिर्फ 99 में ही, ठीक है। तो मैं चाहूँगा कि अगर आपका ईडियम्स एंड फ्रेजेस का सेगमेंट वीक है, आप डेढ़ हज़ार के आसपास इंपॉर्टेंट ईडियम्स एंड फ्रेजेस को पढ़ना चाहते हैं ईजी वे में, तो आप ज़रूर इस बैच को एक बार, इसके डेमो सेशंस तो ज़रूर आपको मेरे हिसाब से देखने चाहिए, राइट। और इसका पीडीएफ भी अवेलेबल ही है टेलीग्राम चैनल पे, एप्लीकेशन पे भी। तो आप ये भी कर सकते हैं कि पहले आप पीडीएफ फाइल को विजिट कर लें, पीडीएफ फाइल ना मिले तो इस नंबर पे मैसेज ड्रॉप कर दें, व्हाट्सएप कर दें, फिर आप पीडीएफ फाइल को अच्छे से गो थ्रू कर लें, देख लें कि कितना कंटेंट आपको लगता है नया है, उसके बाद फिर आप डिसाइड कर सकते हैं, क्योंकि इन्वेस्टमेंट 99 का है या ट्रिपल नाइन का है वो बाद में है, इन्वेस्टमेंट वर्दी कितना है, मतलब इन्वेस्टमेंट जो आप कर रहे हैं उससे बेनिफिट कितना है। क्योंकि भले ही 99 में है लेकिन 70 वीडियोस अगर आपने देख डाले तो 70 वीडियोस में हर वीडियो में 30 मिनट लगेगा, तो 30 मिनट के हिसाब से ये जो है 35 आवर्स की क्लास हो गई ना। अब 35 आवर्स जो है आप बेवेस्ट नहीं कर सकते। मेरे हिसाब से आप एक स्टूडेंट हैं और 35 घंटे आप बर्बाद नहीं कर सकते फर्जी का कंटेंट पढ़ के। तो it's very natural, it's very important कि आप पीडीएफ फाइल को पहले विजिट कर लें, उसे ओपन करके देख लें, देख लें कितना सारा कंटेंट आपके काम का है, नया है, फिर उसके बाद आप इस बैच को ज्वाइन करने का विचार बना सकते हैं। Vindictive, vindictive होने का मतलब होता है जब आप बहुत उग्र टाइप के हो, यानी कि होस्टाइल टाइप के हो, बदला लेना चाहते हो, लाइक, uh, रिवेंजफुल हो, Spiteful हो, अग्रेसिव हो। Vindictive होने का ये मतलब है कि आप बदला लेना चाहते हैं, आप मारपीट करना चाहते हैं, तो क्या होना चाहिए? Spiteful होना चाहिए, hostile, spiteful, aggressive, violent. Imaginative तो अलग वर्ड हो गया, कल्पना करना। एक्विजेटिव में आप एक्विजेशन लगा रहे हैं किसी पर, मतलब कीचड़ उछाल रहे हैं, आरोप लगा रहे हैं। अग्रेसिव, अग्रेसिव भी सिनोनिम है इसका, लेकिन vindictive बेसिकली प्रतिशोध लेने की तरफ ज्यादा जाता है। अग्रेसिव होना तो एक कॉमन नेचर में भी हो सकता है, कोई व्यक्ति बदला नहीं लेना चाहता है, ऐसे ही वो थोड़ा सा स्वभाव से अग्रेसिव है, उग्र रहता है। Vindictive स्पेसिफिकली जब आप रिवेंज लेने की कोशिश कर रहे हो, रिवेंजफुल हैं आप, तो vindictive इस्तेमाल किया जाता है। Spiteful भी इसीलिए इस्तेमाल होता है जब आप किसी को पीटना चाहते हैं, मारपीट करना चाहते हैं, then you are spiteful.
Inclement, सी क्लेम का ऑपोजिट है, एक वर्ड है क्लेम, इससे बनता है क्लेमेंसी। क्लेमेंसी का मतलब होता है क्षमादान। क्षमादान, जब किसी पर आ, कोई केस हो जाता है और फिर उसे कन्विक्ट किया जाता है कि अब आप टेन इयर्स जेल में रहेंगे या आपको कैपिटल पनिशमेंट दिया जा रहा है, डेथ सेंटेंस दिया जा रहा है, तो उसके पास एक राइट होता है कि वो जो हेड ऑफ द स्टेट है, यानी कि हमारे यहाँ पर जो प्रेसिडेंट हैं, हाँ, उनके आगे वो क्लेमेंसी की अपील करे कि उसे क्षमा दे दी जाए, माफ़ कर दिया जाए। तो अगर क्लेमेंसी मिल जाएगी तो चीज़ें आपके लिए बढ़िया हो जाएंगी, आपके फेवर में आ जाएंगी। ये बात मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि क्लेम का मतलब होता है जो चीज़ पॉजिटिव है, जो चीज़ पॉजिटिव है, इसी से क्लेमेंट बनता है। तो जो चीज़ें फेवरेबल है वो क्लेमेंट है। तो अब आई एन लग गया इनक्लेमेंट, वो चीज़ें जो फेवरेबल नहीं है, ये नेगेटिव हो गया, अनफेवरेबल हो गया। ज्यादातर ये सीजन्स के लिए इस्तेमाल होता है, क्लाइमेट कंडीशंस के लिए इस्तेमाल होता है। बहुत ठंड अगर पड़ रही हो, हाँ, फॉगिंग हो रही है, स्नोफॉल हो रहा है, विजिबिलिटी लो है, टेम्परेचर माइनस में है, तो वो इनक्लेमेंट वेदर कंडीशंस हैं। बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही है, 50 के आसपास, 50 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास टेम्परेचर है, तो वो इनक्लेमेंट हो गया। बहुत बारिश हो रही है जिसकी वजह से आप कहीं जा नहीं पा रहे हैं, हम्म, थंडर स्टॉर्म्स हैं, तो वो इनक्लेमेंट वेदर कंडीशंस हो गई। वेदर कंडीशंस के लिए, क्लाइमेट कंडीशंस के लिए ज़्यादा इस्तेमाल होता है। और कैसा भी, बहुत अधिक गर्मी हो, बहुत अधिक ठंड हो, बहुत अधिक बारिश हो रही, कुछ भी जिससे आप, आप आपकी प्रोग्रेस रुक जाए, हैम्पर हो जाए, ट्रैफिक बाधित हो जाए, तो वो इनक्लेमेंट वेदर कंडीशंस हो गई, ठीक है ना। अनफेवरेबल इसका सिनोनिम हो गया, लिखा तो है ना अनफेवरेबल, बहुत ज्यादा ही जो ड्राई है, हॉट है, सीवियर है एक तरीके से। Sparse, इसका मतलब होता है दूर दूर, जैसे पेड़ पौधे लगाए जाएं, हाँ, दस दस मीटर की दूरी पर लगाए जाए, तो sparse बहुत दूर दूर, जिसको आप स्कैटर्ड फॉर्म में जिसको कह सकते हैं, स्कैटर्ड। एक्टिव आप जानते ही हैं, सक्रिय। Incensed का मतलब गुस्से से होता है, incensed होने का मतलब होता है एंग्री होना, इनफ्यूरिएटेड जिसको कह सकते हैं, इनरेज्ड बोल सकते हैं आप, I N R A G E D. Incense से incensed बन जाता है। इंसेंस का मतलब होता है गुस्सा, एंगर, नाउन है ये, इसी का एडजेक्टिव वर्जन जो है वो incensed हो जाता है, एंग्री, गुस्से में होना। अब इनफ्यूरिएटेड और इनरेज्ड बहुत काम के वर्ड हैं आपके लिए। Weary, weary होने का मतलब होता है, इट्स एन एडजेक्टिव, इसका मतलब होता है थका हुआ होना। क्या होना सर? थका हुआ होना, टायर्ड, एग्जॉस्टेड।
फटीग्ड, जब ऊर्जा ही ना बची हो, एनर्वेटेड, बहुत ज़्यादा जब आदमी थक जाता है तो worn out, worn out, W O R N O U T, worn out. तो वियरी मतलब बहुत ज़्यादा थका हुआ, केयरलेस तो होगा नहीं, वो तो लापरवाह। सरली चिड़चिड़े को कहते हैं, सरली जो एनोइंग नेचर का है, जो कंप्लेन बहुत करता है, इरिटेबल है जो, क्रैबी, शायद क्रैंकी भी होता है, आई एम नॉट श्योर, लेकिन जो चिड़चिड़ा है वो सरली। vulnerable मतलब जो कमजोर है, जो वीक है, इनसिक्योर है, जो फ्रेजाइल है, अनसेफ है। एक फ्रेज होती है सिटिंग डक, बैठी हुई बतख। बैठी हुई बतख जो है असुरक्षित है ना, उस पर निशाना लगा के उसको मारा जा सकता है, सिटिंग डक। तो जो सेफ नहीं है, vulnerable, कमजोर, जिसको प्रोन कह सकते हैं, सेंसिटिव बोल सकते हैं, ओपन टू अटैक, जिस पर हमला किया जा सकता है। इनर्वेटेड इसका सिनोनिम है, ये देखिए लिखा भी था मैंने। जब एनर्जी आपकी उड़ गई हो तो आप इनर्वेटेड हो जाते हैं। <laughs> तरीका याद करने का, एक वर्ड होता है एनर्जी, ऊर्जा, एक वर्ड हो वैपर, उड़ना। तो एनर्जी का एनर आ गया और वैपर का वी ए आ गया। तो एनर्जी अगर वैपराइज्ड हो गई हो, अगर आपकी एनर्जी वैपराइज्ड हो गई है, देन यू आर enervated, थका हुआ बहुत ज्यादा। दो दो बार ये वर्ड है, हाँ सॉरी। आइए आगे बढ़ते हैं, antonyms की तरफ चलते हैं। देखिए अगर आप वियरी वर्ड पीछे था ना, हाँ, अगर आप वियरी वर्ड जिसका मतलब है थका हुआ होना, अगर आप इसकी स्पेलिंग मतलब इसका मीनिंग ना याद कर पा रहे हो तो आप इसे वेयर से समझिए। वेयर मतलब कपड़े पहनना। अब जैसे कोई बहुत भारी भरकम आप कपड़े पहन लो, जैसे शादी हो किसी लड़की को और उसने लहंगा पहना हो, बहुत भारी होता ही है, तो अब वो लहंगा बहुत भारी है, उसने डेढ़ दो घंटे पहना, तो क्या हुआ सर, वो बहुत ज़्यादा थक गई। तो बहुत देर तक आप कपड़े पहने रहते हैं जब भारी कपड़े, तो थक जाते हैं। So you start feeling weary, right. ये तरीका हो सकता है याद करने का। antonyms पे आते हैं, और उससे पहले मेरा वोकैबुलरी का बैच है word power, जिसमें synonyms, antonyms, idioms, phrases, proverbs, one word, roots, confusing word, सब कुछ है। मतलब ए टू जेड है वो क्या आपका, ए टू जेड है फोर डबल नाइन में सब कुछ आपको इसमें मिल जाएगा और लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ है। जितना दम लगा के पढ़ सकते हैं पढ़िए। एग्जाम में क्वेश्चंस इससे बाहर नहीं आ सकते। मेरी भी रिसर्च है तो वो कहती है कि चीज़ें बाहर की नहीं मिलेंगी आपको।
पोच, क्या आप नहीं जानते जो तस्कर होते हैं, स्पेशली जो जानवरों को मारते हैं और उनकी खाल, उनके दांत, उनके नाखून हाँ, नोच लेते हैं, उतार लेते हैं, खींच लेते हैं, such people are called, called poachers. Poachers are basically killers, मारते हैं। तो पोच करने का मतलब एक प्रकार से हत्या करना ही है, हंट करना, किल करना, राइट, लूटना, plunder, यही सब है सर। किसी को इंजर्ड करना, चोटिल पहुंचाना, बेसिकली नोच लेना, छीन लेना। पोचर्स वो होते हैं जो छीन लेंगे आपसे चीजें। तो हंट करना, किल हो सकता है, लूट हो सकता है। अब सोचिए सर, पोच करने का मतलब समझ में आ गया आपको, ठीक। अब समझिए hover, hover antonym पे हैं आप। plunder इसका सिनोनिम हो सकता है कुछ हद तक। hover मतलब मंडराना, वो मक्खी को देखिए, बी को देखिए, मंडराती है, जिसको आप रोम कह सकते हैं, मंडराना, ठीक। आप इसे वॉन्डर भी कह सकते हैं, W A N D E R. Liberate आजाद करना, लिबरेट आजाद करना, लिबर्टी से बना है, फ्री करना, फ्री करना। डिसइंटेंजल एक वर्ड होता है, कैद से आजाद कर देना, फ्री करना। emanate बेसिकली रिलीज करना है, रिलीज करना, लेकिन ये तो, अ, मेरी जानकारी के मुताबिक, अ, रेज के लिए होता है। हम्म, ये एमिट करने में ज्यादा आता है, ट्रांसमिट करने में, इधर से उधर भेजने में ज्यादा आता है, उत्सर्जन करना जिसको आप कह सकते हैं। लेकिन चूंकि पोच का मतलब होता है पकड़ लेना, कब्जे में कर लेना, और लिबरेट का मतलब है किसी को छोड़ देना, आजाद कर देना, तो सही रहेगा कि आप लिबरेट की तरफ जाएं, emanate की तरफ ना जाएं, भले ही उसका मतलब ही रिलीज करना ही होता है, लेकिन कॉन्टेक्स्ट अलग-अलग है उसका। confront, confront का मतलब होता है सामना करना, किसी के सामने आ जाना, पीठ ना दिखाना, भागना नहीं, डट कर सामना करना, चैलेंज करना। ध्यान से देखिए, फ्रंट का मतलब क्या होता है? सामने। फ्रंट मतलब क्या होता है? जो चीजें फ्रंट में है, सामने। और कौन, कौन कॉन्फ्रेंस होता है, कौन मतलब कौन की जरूरत तब पड़ती, कांटेक्ट होता है जब संख्या एक से ज्यादा हो। तो जैसे, अ, कोई सामने है फ्रंट और आप उसके सामने पहुंच गए, ठीक है। किसी ने कहा कोई है दो दो हाथ करने के लिए, ये देखिए यहां कोई है, कह रहा कोई है दो दो हाथ करने के लिए, आप उसके सामने पहुंच गए, हाँ मैं हूं दो दो हाथ करने के लिए, ये हो गया confront, ठीक। कोई सामने खड़ा और कह रहा कोई है माई का लाल जो लड़े मेरे से, आपने कहा हाँ मैं सामने आता हूं, मैं लड़ूंगा, कोई आएगा सामने मेरे, तो आप आ गए सामने, confront कर दिया, डेयर कर दिया आपने, चैलेंज कर दिया।
ठीक, अब इसमें क्या हो जाएगा सोचिए। रिफ्यूज मना करना, डिनाई करना, सेलिब्रेट चीयर करना, एंजॉय करना, रिस्पॉन्ड जवाब देना, ठीक, जिसको आप रिप्लाई कर सकते हैं। Evade इसका सही ऑपोजिट होगा, क्योंकि confront में आप सामना करेंगे, भागेंगे नहीं, पीठ नहीं दिखाएँगे। Evade का मतलब होता है भागना, डर के भाग जाना, छिप जाना, अवॉइड करना, अवॉइड करना, हेजिटेट करना, evade करना, समझ रहे हैं? स्किप करने की कोशिश करेंगे। Confront में आप डट कर सामना करेंगे, evade में आप बचने की कोशिश करेंगे, कैसे तैसे करके बच के काम चला जाए। इवेजन इसी से बनता है। Exhort, क्या आप जानते हैं कि एग्जॉशन एक वर्ड होता है? हाँ, एक्सटॉर्शन भी एक वर्ड होता है। Exhort करना, exhort करना, क्या मीनिंग हो सकता है exhort करने का? Exhort करने का मतलब होता है किसी को कुछ काम करने के लिए कहना, अर्ज करना, किसी को थोड़ा सा जोर दे करके जब आप कुछ कहें किसी से कि जरूर आपको इस काम को करना ही पड़ेगा, exhort करना। तो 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 coax बहलाना फुसलाना, बिगाइल करना हो जाएगा, कैजोल हो सकता है, ल्योर हो सकता है, अट्रैक्ट हो सकता है, खींचना, प्रेस दबाव डालना, exhume का मतलब होता है डेड बॉडी को बाहर निकालना, डिग आउट करना, जमीन खोद कर जो चीज जमीन के अंदर हो उसको उससे बाहर निकालना, स्पेशली किसी की डेड बॉडी को। रिकमेंड करना, समझाना। मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ यहाँ पर, इसका ऑपोजिट ही अगर आपको चाहिए तो वो क्या होना चाहिए, और मैं मुझे ये लगता है कि इसका ऑपोजिट होना चाहिए प्रेस, दबाव डालना, लेकिन प्रेस तो इसका सिनोनिम होना चाहिए, है ना, प्रेस करना एक तरीके से।
ऐसा तो नहीं इसके सारे ऑप्शन जो लिखे हुए हैं। कोएक्स भी नहीं होगा, कोएक्स मतलब ये तो मनाना किसी को, रिकमेंड भी नहीं होगा। हम्म, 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 मेरे हिसाब से इसका, इसके जो ऑप्शंस हैं उसमें कोई इसका ऑपोजिट दिया ही नहीं है सर। एग्जॉर्ट करने का मतलब ही होता है सर अर्ज करना, कन्विंस करना, परसुएड करना, राजी कराना। इधर भी आप किसी को बहला फुसला रहे हैं, प्रेस में भी आप दबाव बना रहे हैं, अर्ज कर रहे हैं, exhume डेड बॉडी को बाहर निकालना, और रिकमेंड भी तो सिनोनिम ही हो सकता है। ये भी सिनोनिम है, ये भी सिनोनिम है, ये भी सिनोनिम है, ये कुछ है ही नहीं। तो माफ करिए इसमें कोई इसका ऑपोजिट नहीं है। अब जैसे इसका ऑपोजिट है डिस्ट्रैक्ट, इस तरीके से बहुत कोशिश करें तो कोएक्स भले ही हो जाए, वैसे छोड़िए आगे बढ़िए। स्कैंटी कम के लिए इस्तेमाल होता है, जानते हैं आप? एक शब्द आपने पढ़ा होगा स्कारसिटी, दुर्लभता। स्कैंटी इसी के आसपास है, इसका नाउन वर्जन जो है वो स्कैंटीनेस है, नाउन, इसको दुर्लभता कहते हैं, और ये एडजेक्टिव है, इसको दुर्लभ कहते हैं। क्या कहते हैं? दुर्लभ। स्कैंटी मतलब जो चीजें बहुत कम हो, यानी कि मीगर हो, लिटिल हो, लिमिटेड हो, सीमित, बहुत थोड़ी सी, फ्यू जिसको कह सकते हैं, इस तरीके से बहुत कम, scanty. Exultant, extremely delighted. Exultant होने का मतलब होता है एक्साइटेड, डिलाइटेड, बहुत अधिक खुश होना। abundant इसका ऑपोजिट है। abundant का मतलब ही होता है प्लेंटीफुल, क्योंकि स्कैंटी का मतलब कम से है और abundant का मतलब ज्यादा से है, तो मल्टीट्यूड, प्लेथरा, वो न्यूमरस, ये इसका ऑपोजिट हो जाएगा। ब्राइट मतलब चमकीला, शॉकिंग आप समझते ही हैं, जो चीज़ शॉकिंग है वो आपको हतप्रभ कर सकती है, सरप्राइजिंग नेचर की है। तो स्कैंटी मतलब बहुत थोड़ा, बहुत कम, abundant मतलब बहुत ज्यादा। Abdicate, ये लास्ट वर्ड है। Abdicate एक वर्ब है, इसका मतलब होता है सिंहासन त्यागना। ये पॉजिटिव वर्ड में आता है क्योंकि एक होता है सिंहासन से किसी को गिरा देना, एक होता है स्वेच्छा से जो है त्याग देना, जिसको आप रिनाउंस कह सकते हैं, रेलिनक्विश कह सकते हैं, और स्वेच्छा से पद त्यागने के लिए एक फ्रेज भी है विच इज स्टेप डाउन। क्या है वो फ्रेज? स्टेप डाउन। तो अपने पद से इस्तीफा दे देना, अपने पद को त्याग देना। तो रिनाउंस करना, रेलिनक्विश करना, स्टेप डाउन, एब्डिकेट, त्याग देना। ऑपोजिट चाहिए ना, रिगेन फिर से हासिल कर लेना। ये तो जैसे लूज लिखा होता हार जाना, एक होता ना लूज करना, हार जाना, खो देना, तो रिगेन फिर से हासिल करना। रिटेन इसका ऑपोजिट हो जाएगा, क्योंकि एब्डिकेट का मतलब होता है त्याग देना सुविधाओं को, रिटेन करने का मतलब होता है उनको होल्ड करना, कंटिन्यू करना, ना त्यागना। एक राजा ने पद को त्याग दिया और दूसरा एक राजा है उसने कहा नहीं मैं पद को नहीं त्यागूँगा, वो रिटेन करेगा, वो कैरी करेगा, कंटिन्यू करेगा, होल्ड करेगा, तो ये ऑपोजिट हो जाएगा। रिमेन बने रहना <laughs> हाँ वो भी हो सकता है, लेकिन आ, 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 बिल्कुल हो सकता है, रिमेन भी हो सकता है, लेकिन चूंकि रिटेन करने का मतलब ही होता है कि पोजीशन को रिटेन करना, वहां से जाना नहीं, वहां से जाना नहीं, तो मेरे हिसाब से रिटेन ज़्यादा सही मैच करेगा। रिमेन का मतलब तो बचे रहने से होता है, रिमेनिंग इसी से बनता है, बचे रहने से। रिवाइव नया कर देना, रिवाइव करने का मतलब होता है कि चीज़ें बिल्कुल जर्जर खराब हो गई थी तो उनको फिर से नया कर दिया, नई ऊर्जा डाल दी। रिसर्च कर देना, रिससिटेट कर देना, रिससिटेट कर देना। स्पेलिंग देख लीजिएगा, R E S U S C I है या R E S U C I है, ये ये इधर हल्का सा चेक कर लीजिएगा आप। रिवाइव नई जान डाल देना, रिसर्च करना, रिससिटेट कर देना, रिफाइन कर देना, रेनोवेट कर देना, ठीक। रिवाइव, रिवाइवल होता है, रिवाइव एक प्रोडक्ट होता है, कपड़ों में डालिए और फिर से नए जैसे लगने लगते हैं, तो फिर से नया कर देना। <clears throat> एक फ्रेज होती है सोर अप, बढ़ना, फिर से बढ़ना, वो भी हो सकता है। तो एब्डिकेट त्याग देना, रिटेन करने का मतलब होता है होल्ड करके रखना, ठीक। ओवर करने से पहले मैं आपको बता दूं कि grammar, vocab and comprehension all in one, तीनों ही चीजें एक बैच में आपको चाहिए तो आप इस बैच को ले सकते हैं। इस बैच की टोटल कॉस्ट है जस्ट वन वन नाइन नाइन और with life time validity. Relevant है सारे ही एग्जाम्स के लिए, स्पेशली SSC का कोई भी एग्जाम हो, इंक्लूडिंग cgl mains, cposi mains, साथ ही साथ cds जिसमें हंड्रेड से भी ज़्यादा क्वेश्चन इंग्लिश के आते हैं, और nda, एफ कैट जिसमें बहुत बढ़िया लेवल के क्वेश्चंस आते हैं इंग्लिश के। इन सारे एग्जाम्स के लिए बिल्कुल रेलेवेंट कंटेंट है, बिल्कुल रेलेवेंट कंटेंट है इस बैच में, इस फी में, ठीक। तो जिस जिसको ज़रूरत हो वो इस बैच के लिए जा सकता है। जिन लोगों को ऑफलाइन क्लासेस करनी हो तो मैं आलमबाग लखनऊ में फिनिक्स मॉल के पास पढ़ाता हूँ, ये कॉन्टैक्ट नंबर, यू मोस्ट वेलकम, आइए।
तो अभी के लिए इतना ही। Thank you so much.